नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का TLT Tour Guide में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे जगन्नाथ धाम यात्रा से संबंधित पूरी बातें कि आप जगन्नाथ धाम कैसे जाएं, कब जाएं और कहां रुकें तथा कहां घूमें और कुल खर्चों के बारे में। ये सभी जानकारी मैं आप सभी को इस वीडियो में बताऊंगा। यदि आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं जगन्नाथ की, जो भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है, क्योंकि इनकी नगरी ही जगन्नाथपुरी कहलाती है और यह मंदिर हिंदुओं के चार धामों में से एक माना जाता है। और जगन्नाथ शब्द का अर्थ होता है जगत के स्वामी, जिसे पहले नील माधव के नाम से पूजा जाता था। और मंदिर परिषद के भीतर कई छोटे मंदिर आपको ऐसा महसूस कराएंगे कि जैसे आप भगवान के घर में ही प्रवेश कर रहे हैं। और आपको मंदिर का भव्य महाप्रसाद बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। और धार्मिक त्योहारों पर बड़ी संख्या में पर्यटक यहाँ आते हैं, जिनमें से एक त्योहार है रथ यात्रा, जो जगन्नाथ पुरी का मशहूर यात्रा है, जो बड़े ही उत्साह के साथ मनाया जाता है। और इस मंदिर में दर्शन आप सुबह साढ़े पाँच बजे से रात दस बजे के बीच कर सकते हैं। और इस मंदिर में भगवान श्री कृष्ण और उनके भाई बलभद्र तथा बहन सुभद्रा की काठ की मूर्तियां हैं, जो बेहद ही खास मूर्ति है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि आप जगन्नाथ धाम कैसे पहुंचे। तो दोस्तों, यहां पहुंचने के लिए आपके पास तीन ऑप्शन हैं, बाई ट्रेन, बाई प्लेन और बाई बस से आप आसानी से पहुंच सकते हैं। जी हाँ, सबसे पहले बात करते हैं कि आप जगन्नाथ धाम ट्रेन से कैसे पहुंचे। तो दोस्तों, देश के कई शहरों से ट्रेनें चलाई जा रही हैं, जिससे आप दिल्ली से पुरी जा सकते हैं और आगरा तथा कोलकाता से पुरी के लिए सीधी ट्रेन उपलब्ध है। और पुरी से बासठ किलोमीटर दूर ही भुवनेश्वर रेलवे स्टेशन भी है, जो एक बड़ा रेलवे स्टेशन है, जहां से आप बस या टैक्सी द्वारा जगन्नाथ धाम तक पहुंच सकते हैं। और यदि आप प्लेन से जा रहे हैं तो पुरी का नज़दीकी एयरपोर्ट भुवनेश्वर में है, जिसका नाम बीजू पटनायक एयरपोर्ट है, जो केवल 60 किलोमीटर दूर है। और भुवनेश्वर से दिल्ली तथा भुवनेश्वर से मुंबई के लिए सीधी उड़ान उपलब्ध है। और इसके अलावा देश के अन्य शहरों से भी भुवनेश्वर फ्लाइट के जरिए अच्छी तरह जुड़ा है। और भुवनेश्वर एयरपोर्ट से आप सीधा बस या टैक्सी द्वारा पहुंच सकते हैं जगन्नाथ पुरी। और यदि आप बस से जा रहे हैं तो जगन्नाथ पुरी सड़क के रास्ते देश के अधिकतर शहरों से जुड़ा है, जहां से आप बस द्वारा जगन्नाथ धाम तक जा सकते हैं। और हाँ, एक बात और, कोलकाता से पुरी पहुंचने के लिए सीधा बस सेवा उपलब्ध है, जो पुरी तक पहुंचने में 10 से 11 घंटे का समय लगता है। इसके अलावा आप टूरिज्म की बसें भी बुक कर सकते हैं जगन्नाथ यात्रा के लिए। जी हाँ, यदि आप किसी भी जगह का ऑनलाइन टिकट बुक करना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में अच्छी अच्छी साइट का लिंक दिया हूँ, जिसकी मदद से आप सस्ती से सस्ती प्राइस में आप होटल, बस, प्लेन और ट्रेन तथा टूर पैकेज बुक कर सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि आप जगन्नाथ धाम कब जाएं। तो दोस्तों, यहाँ जाने का सबसे सही समय जून से मार्च होता है, क्योंकि यहाँ की विश्व प्रसिद्ध रथ यात्रा ज्यादातर जुलाई के महीने में मनाई जाती है। और यदि आप जगन्नाथ पुरी जा रहे हैं तो आप इसी महीने में जाएं। और हाँ, इस रथ यात्रा के साथ साथ आप जगन्नाथ पुरी में और भी मंदिरों के दर्शन आप कर सकते हैं, जैसे कि लोकनाथ मंदिर, बिमला मंदिर, साक्षी गोपाल मंदिर, गुंडीचा मंदिर और अलारनाथ मंदिर आदि हैं, जहां आप जगन्नाथ मंदिर के साथ साथ आप इन मंदिरों में भी दर्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि आप कहां रुकेंगे। तो दोस्तों यहां पर अनेकों मठ एवं धर्मशालाएं बनाई गई हैं, जहां आप विश्राम एवं भोजन कर सकते हैं। और हाँ, यदि आप यहाँ नहीं रुकना चाहते तो आप होटल बुक कर सकते हैं, जिसका किराया लगभग छह सौ रुपये से लेकर पाँच हजार रुपये तक होता है। तो दोस्तों अब बात करते हैं कि आप जगन्नाथ पुरी में कहाँ घूमें। तो यहाँ आप Puri Beach घूम सकते हैं, जो भारत के सबसे सुंदर समुद्र तटों में गिना जाता है और यह जगह हनीमून मनाने वालों के लिए काफी खास माना जाता है और यहाँ पिकनिक और सैर के लिए काफी पर्यटक आते हैं। तो अब आगे चलते हैं स्वर्ग द्वार, जहाँ काफी पर्यटक सैर करने आते हैं और पुरी का स्वर्ग द्वार केवल उड़ीसा में नहीं बल्कि पूरे देश में प्रसिद्ध है। और आप जब भी जगन्नाथ पुरी जाएं तो इस जगह घूमना ना भूलें। और ऐसे बहुत से जगह हैं जहां आप घूम सकते हैं, जैसे कि गोवर्धन मठ, वल्लभ मठ, अमरनाला ब्रिज आदि जगहों पर आप घूमना ना भूलें, जो पुरी की फेमस जगह है। तो दोस्तों अब बात करते हैं कुल खर्चों की। तो दोस्तों ये सभी खर्चे आपके ही ऊपर डिपेंड करते हैं कि आप वहां कितने दिन के लिए जा रहे हैं और कहां घूमेंगे तथा क्या-क्या खरीदेंगे, ये सभी खर्चे आपके ही ऊपर डिपेंड करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को इसी पर विराम देते हैं और यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।